अस्सलाम वालेकुम। हज का ज़माना था और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ लोग आके पूछते थे कि हमने कंकरियाँ मारने में आगे पीछे अपने आप को कर लिया, यानी कि अभी नहीं मारनी थी लेकिन हमने पहले मार ली, या फिर हमने सर पहले मंडा लिया, कुर्बानी पहले कर ली, आगे पीछे हो गई है ना। तो आप कहते थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई हर्ज नहीं, अब कर लो। तो मुझे ऐसे ही ख्याल आया, मैंने कहा कि ये कितनी अच्छी शानदार बात है और इतना परेशान नहीं होना चाहिए, है ना। किसी भी चीज़ में हम बहुत ज़्यादा मीन मेख निकालते हैं, हम बहुत सोचते हैं हमें काम करना चाहिए कि नहीं, टाइम निकल गया है, अब क्या होगा, ये तो गलत हो गया, सोचते हैं हम, बहुत सोचते हैं ऐसे, है ना। और ज़िंदगी में हमने नमाज़ें नहीं पढ़ी तो अब क्या होगा, अब रहने दो, अब क्या करना है, या रोज़ा नहीं रखा तो अब तो टाइम गुजर गया, कुछ भी ऐसा हम कर लेते हैं, माँ बाप के साथ बुरा सलूक किया है तो आ, कोई हर्ज नहीं, कर लिया ना, जो भी गुजर गया वो तो गुजर गया, तो अब कर लें आप, अच्छा सलूक कर लें, ख्याल रख लें माँ बाप का, जो नमाज़ें नहीं पढ़ी उनको कज़ा करके और दुआ करके अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला कबूल फरमा दे, अब पढ़ लें, है ना। कोई भी काम ऐसा है। और फिर अगर किसी से माफ़ी नहीं मांगी और बहुत अरसा हो गया है, माँ बाप नाराज़ हैं, या कोई भी अगर ऐसा है जो आपसे नाराज़ है या आपने किसका बुरा सलूक किया है और आपका ख्याल है कि अब तो बहुत टाइम गुजर गया, अब क्या फ़ायदा, पता नहीं वो माफ़ करेगा कि नहीं, तो आपने अपना हक अदा करना है, आपने अपना काम ज़रूर करना है, बाकी अल्लाह ने जो करना है वो करना है ना। इंसान तो यही कर सकता है कि वो जो कर ले, जब भी कर ले, कोई हर्ज नहीं, कोई हर्ज नहीं। तो माफ़ी मांग लें, किसी का दिल ख़राब किया है, किसी के साथ बदतमीज़ी की है, माँ बाप को टाइम नहीं दिया तो अब टाइम दे लें। सारी उम्र गुजर गई, आपने उनके साथ बैठे नहीं, उनसे गुफ्तगू नहीं की, उनका दिल नहीं खुश किया, नौकरी में रहे या पढ़ाई में रहे या बच्चों के और ज़िंदगी के बखेड़ों में रहे, तो कोई बात नहीं, कोई हर्ज नहीं, है ना। ये जो शादी है और ये जो ज़िंदगी है ना, वो कहते हैं ना एक रेस है, लंबी रेस है, छोटी रेस तो है नहीं, है ना। तो यह है कि हम बड़ी मंजिल के मुसाफिर हैं, छोटे छोटे झगड़ों में ना पड़ें और छोटे छोटे मसा, मसाइल का शिकार अगर होते हैं तो उसको ख़ुद ही हल कर लें। हर चीज़ में जो है ना <laughs> दूसरों से भी नहीं पूछना होता, कुछ चीज़ें खुद ही हल कर लेनी चाहिए और कोई हर्ज नहीं है किसी भी चीज़ को किसी वक्त भी ठीक कर ले। हम्म। <laughs> कोई हर्ज नहीं है किसी के पास जहाज़ में बैठ के चले जाइए, जहाज़ आ रहा है बड़ा खूबसूरत, जब भी दिल करे चले जाइए अपनों के पास, अपने बच्चों के पास, है ना, चले जाएं, खैर है।
तो बात यह है कि ज़िंदगी बहुत छोटी है, ज़िंदगी तो ऐसे ही गुज़र जाती है, तो इसमें ज़्यादा जो है ना पसो पेश नहीं करना चाहिए <laughs> और ज़्यादा अटकल पच्चू पे भी नहीं चलना चाहिए। हम्म, अटकल पच्चू का मतलब है मतलब हम्म, बस ऐसे ही <laughs> सुबह उठे और कोई हमारी मैनेजमेंट ना हो और कोई हमने कुछ सोचा ना हो, बस जैसे भी आज दिन आएगा हम गुजार लेंगे, जैसे भी ज़िंदगी आएगी गुजार लेंगे, जो भी होता जाएगा करते जाएंगे। तो ऐसा नहीं है, अल्लाह ताला ने तो सब प्लान किया हुआ है ना, लेकिन अटकल पच्चू जो है ना उस पर नहीं काम हो सकता, <laughs> उस पर नहीं ज़िंदगी चल सकती। ज़िंदगी को बड़े आराम से खूबसूरती से चलाने की ज़रूरत होती है और ये खूबसूरती और ये हुस्न है कि हम साथ वालों के साथ अच्छा सलूक करें। मियाँ बीवी का सबसे इम्पोर्टेंट रिश्ता है, माँ बाप का रिश्ता है, बच्चों का रिश्ता है, है ना। ये रिश्ते बड़े प्यारे हैं और ये रिश्ते जो है ना आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रहे हैं। कुछ ज़िंदगी के उसूल भी ऐसे बन गए हैं, दूर चले जाते हैं, दूसरे मुल्क में चले जाते हैं, वहाँ रह रहे हैं, माँ बाप अकेले हैं, पीछे बच्चे बाहर बैठे हुए हैं या मुल्क में ही दूसरे शहर में हैं, माँ बाप बैठे हुए हैं, तो चलें कोई नहीं, फ़ोन कर लें, मालूम कर लें, है ना। हम्म, <laughs> ठंडी ठंडी हवाएं दे दें। ये माँ बाप को तो ठंडी ठंडी हवाएं ही चाहिए होती हैं, सबको, बच्चों को भी चाहिए होती हैं, बड़ों को भी चाहिए होती हैं, क्योंकि ज़िंदगी तो बहुत जल्दी गुजर जाती है। तो बस यही बात थी कि जहाँ भी आपने ठीक होना है वहाँ हो जाए, अगर कोई काम रह गया है तो कर लें, कल पे ना छोड़ें, हम्म, कोई हर्ज नहीं। और जो मांगना है अल्लाह से मांगे, है ना। अल्लाह ताला हर चीज़ आपको देगा, मांगे अल्लाह से, क्योंकि करना तो अल्लाह ने है और तो किसी ने नहीं करना। बेशक हम यहाँ पर लोगों से मांगते फिरे हैं, जो मर्ज़ी करते फिरें, तो जब तक अल्लाह नहीं चाहेगा तो वो काम तो नहीं होगा ना। जूते का तस्मा भी मांगना हो तो कहते हैं अल्लाह से मांगो। छोटी छोटी बीमारियां हैं या बड़ी बीमारियां हैं, छोटे छोटे मसले हैं या बड़े मसले हैं, आप आजमा के देखें, दो नफल पढ़ लें, एक्स्ट्रा पढ़ लें थोड़े से, अगर नमाज़ पढ़ते हैं तहज्जुद पर उठ जाएं और दिल से गड़गड़ा के अगर दो तीन आंसुओं के साथ आप दुआ कर लेंगे तो आपकी दुआ कबूल हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। और अगर नहीं होती तो वो अल्लाह ताला ने संभाल ली है, कभी ना कभी कहीं और पर वो आ जाएगी काम, ठीक है ना। तो बस खुश रहिए और दुआओं में याद रखिए। अल्लाह ताला आपके लिए सबके लिए आसानियाँ दे, है ना। तो बस आज की यही बात, किसी वक्त भी कोई काम कर ले, कोई हर्ज नहीं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।